तो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं चिकन कीमा पफ की रेसिपी। बहुत ही कम में बहुत ही झटपटी बन जाते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मेरी वीडियो पसंद आई उसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही कम है, बहुत ही झटपटी बन जाते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसको अफ्तारी वगैरह में बनाइए, अफ्तार पार्टी में बनाइए, बहुत ही मज़े के लगते हैं। और थोड़े से ही ब्रेड से बहुत ही ज़्यादा से ही पफ बन के तैयार हो जाते हैं। चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। आप इसको जो है 1 से 2 हफ्ते के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं।
क्रिस्पी चिकन ब्रेड पार्सल बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक बर्तन चढ़ा दिया है, जिसमें हमने यहाँ पे 2 से 3 टेबल स्पून ऑयल डाल दिया। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। डाल के अब हम इसको अच्छे से इसको भून लेना है। एक अच्छी सी इसमें से सोंधी सी खुशबू आने लगे, अदरक लहसुन हमारा भुन जाए, हल्का हल्का सा इसका कलर चेंज होने लगे, तब तक के हम इसको चलाते हुए भून लेंगे। फ्लेम को यहाँ पे आपको मीडियम टू हाई रखना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे आप अच्छे से चलाते हुए इसको भून लीजिएगा। इधर हमारा अदरक लहसुन अच्छे से भुन गया, आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा इसका कलर चेंज होने लगा है और इसमें से बहुत ही अच्छी सी एक सोंधी सी खुशबू आने लगी। बस हमें अदरक लहसुन को इतना ही भूनना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। यहाँ पे हमने 300 ग्राम के आसपास चिकन का कीमा लिया है। यहाँ पे आप चाहे तो बीफ का या फिर मटन का भी ले सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो या फिर जो आप पसंद करते हो आप उसका भी बना सकते हैं। बहुत ही मज़े के ये पार्सल बन के तैयार होते हैं। अब हमें अदरक लहसुन के साथ इसको जो है 1 मिनट तक हाई फ्लेम पे हम इसको अच्छे से भून लेंगे, जब तक इसका कलर जो है अब देख सकते हैं इस तरह से वाइट नहीं होने लगता है, इसका कलर चेंज नहीं होता है, तब तक हम इसको चलाते हुए फ्लेम को यहाँ पे हमने हाई रखा है, हाई फ्लेम पे हमें इसको अच्छे से भून लेना है। फिर आप देख सकते हैं चिकन को हमने अच्छे से भून लिया है, इसका कलर वगैरह एकदम चेंज हो गया है। इसको फ्लेम को हमने लो कर दिया है। अब हमारे चिकन में से जो है पानी वगैरह छोड़ने लगा है। इसमें यहाँ पे हमें कोई पानी वगैरह नहीं डालना है, इसी तरह से हमें इसकी अच्छी से जो है पका लेना है। इसी के साथ ही इसमें हाफ टी स्पून जो है हम धनिया पाउडर डाल देंगे। 1 टीस्पून ही इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। 1 टीस्पून ही इसमें हम धनिया पाउडर डाल देंगे। बहुत ही कम मसालों से ही बन के तैयार होता है और बहुत ही मज़े का लगता है। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। हाफ टी स्पून इसमें हम गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। इसी के साथ ही हाफ टी स्पून इसमें हम जो है कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और नमक अपने स्वाद अनुसार डाल देंगे। यहाँ पे 1 टीस्पून ही इसमें हम नमक डाल देंगे। इसी के साथ ही इसमें 1 टीस्पून चाट मसाला पाउडर डाल देंगे। इससे बहुत ही चटपटा सा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसी जगह पे नींबू वगैरह भी डाल सकते हैं, इससे भी ये बहुत ही चटपटा सा हो जाता है और बहुत ही मज़े का लगता है। हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने की फ्लेम को हमने बिल्कुल लो रखा है। लो फ्लेम पे हम इसको पकने देंगे। अब कवर कर देंगे और कवर करके 4 से 5 मिनट तक के पका लेंगे, क्योंकि हमारे चिकन का कीमा है तो ये जल्दी से गल जाएगा। अगर आप बीफ का या मटन का लिए हैं तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगाएंगे, थोड़ी ज़्यादा वक्त में जो है वो हमारा गल के तैयार हो जाएगा। कीमे को आप बिल्कुल बारीक लीजिएगा तो वो बहुत ही जल्दी से वो सॉफ्ट हो जाते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया। इसमें से खुशबू भी बहुत ही अच्छी आनी शुरू हो गई है। अब इसको जो है लो फ्लेम पे पकने देंगे कवर करके।
इधर 5 मिनट हो चुके हैं हमारे कीमे को पकते हुए। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये सॉफ्ट वगैरह हो चुका है और एकदम अच्छे से ये भुन भी गया है। इसमें से तेल वगैरह एकदम छूटने लगा है और बहुत ही अच्छी सी इसमें से खुशबू आ रही है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही होगी तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देख सकते हैं यहाँ पे हमने फ्लेम को हाई कर लिया है, हाई फ्लेम पे हमने इसको अच्छे से भून लिया है। अब इस स्टेज पे यहाँ पे हमने 2 हरी मिर्ची ली है जिसको हमने इस तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया है और 2 ठो मीडियम साइज़ की छोटी छोटी सी प्याज ली थी जिसको हमने इस तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया। हमें इसको डाल देना है। डाल के सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को इस टाइम पर आपको मीडियम टू लो कर लेना है। इधर हमने प्याज वगैरह को अच्छे से मिक्स कर लिया। इसको हम कवर कर देंगे और कवर करके और इसको हम जो है 3 से 4 मिनट तक पका लेंगे ताकि हमारी प्याज वगैरह जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। इधर 4 से 5 मिनट हो गए हमारे कीमा पकते हुए। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और प्याज वगैरह भी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। इस स्टेज पे हमें फ्लेम को हाई कर लेना है और हाई फ्लेम पे हमें इसके पानी को हल्का एकदम अच्छे से ड्राई कर लेना है। इस तरह से आप देख सकते हैं जो हमारे प्याज वगैरह में से पानी जो अपना मॉइस्चर छोड़ती है उसको आप एकदम ड्राई कर लीजिए। प्याज एकदम अच्छे से इसमें मिक्स हो गई है। इसी के साथ ही इसमें हम जो है एक मुट्ठी हरा धनिया डाल देंगे। हरे धनिया का फ्लेवर इसमें बहुत ही मज़े का आता है और इसको आप डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। इस स्टेज पे इसको अच्छे से भून लीजिए। भूनने के बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा कीमा वगैरह एकदम भून चुका है। इसमें से तेल वगैरह एकदम छूटने लगा है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको साइड रख देंगे, ये ठंडा हो जाएगा। चलिए अब इसके आगे की हम तैयारी करते हैं।
इधर हमने यहाँ पे ब्रेड ले ली। ब्रेड आप जो भी लीजिएगा वो ताज़ी हो। इसको बेलन की मदद से हमें हल्का हल्का सा बेल लेना है। बहुत ही हल्के हाथों से बेलिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं बेलिएगा कि हमारी ब्रेड वगैरह जो है वो टूट जाए। इस तरह से हमें इसको बेल लेना है। देख सकते हैं इस तरह से हल्के हल्के हाथों से हमें इसको बेल लेना है। बेलने के बाद जो है हमें इसके किनारों को जो है इस तरह से कट कर लेना है। इस तरह से आप सभी किनारों को जो है कट कर लीजिए चारों तरफ से। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसके चारों किनारों को कट कर लिया है और हमने इसको बेल भी लिया। इस तरह से हमें इसको पतला सा जो है बेल लेना है। अब इसको हम इस तरह से बीच में से कट कर लेंगे इस तरह से, क्योंकि यहाँ पे हम मिनी पफ बना रहे हैं तो इस तरह से हम इसको बीच में से कट कर लेंगे। अगर आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप चाहें तो इस तरह से पूरे साबुत का भी ले सकते हैं। अब इधर हम यहाँ पे एक बर्तन में पानी ले लीजिए, किसी भी ब्रश की मदद से या फिर उंगली की मदद से आपको इसके चारों साइड में जो है इस तरह से पानी को लगा देना है ताकि जो है हमारे ब्रेड जो है वो अच्छे से चिपक गया। अब फिर यहाँ पे हमारा कीमा भी जो है वो अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हमें इसको यहाँ पे रख देना है। इस तरह से आप रखिएगा जो है अच्छे से रखिएगा, ना ही इसकी फीलिंग्स को कम रखिएगा और ना ही ज़्यादा रखिएगा, एक हिसाब से रखिएगा ताकि ये हमारे अच्छे से बंद हो जाए। इस तरह से आप बनाएंगे बहुत ही मज़े के ये पफ बन के तैयार होते हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इस तरह से हम इसको अच्छे से चिपका देंगे। आप देखिए इस तरह से इसमें जो है हमारी ब्रेड भी ताज़ी रहेगी और ये इस तरह से आप इसमें पानी लगाए रहेंगे तो इस तरह से ये बहुत ही अच्छे से चिपक जाता है। आप इसको अच्छे से दबा दीजिएगा, हर तरफ से अच्छे से बंद कर दीजिएगा। इसी तरह से हमें अपने सब पफ जो है बना के तैयार कर लेनी है।
इधर आप देख सकते हैं इस तरह से हमने अपने सभी पफ बना के तैयार कर लिए हैं। थोड़ी सी ब्रेड से और थोड़े से कीमे से मज़े से हमारे पफ बन के तैयार हो जाते हैं। चलिए अब इसको साइड रख देते हैं और इसके आगे की तैयारी करते हैं। इधर हमने एक अंडा ले लिया है, इसमें हम जो है हाफ टी स्पून के आसपास नमक डाल देंगे और क्वार्टर टी स्पून या फिर आप 2 चुटकी के आसपास इसमें जो है काली मिर्च पाउडर डाल दीजिएगा। और इसी के साथ ही जो है कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर भी जो है हम क्वार्टर टी स्पून यानी 2 से 3 चुटकी के आसपास डाल देंगे। डाल के हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से हमें फेंट लेना है। सब चीज़ अच्छे से हमारे नमक वगैरह जो है सब अंडे में मिल जाए और अच्छे से हमारा अंडा जो है वो फेंट जाए। इधर आप देख सकते हैं अंडे को हमने बहुत अच्छे से फेंट लिया है, सब नमक मिर्च वगैरह हमारा अच्छे से मिल गया है। अब इसी के साथ ही यहाँ पे हम 1 कप दूध डाल देंगे। यहाँ पे आप जो है हमने रूम टेम्परेचर पे दूध लिया है, ना ही बहुत ज़्यादा गर्म लीजिएगा ना ही बहुत ठंडा। आप इस तरह से आप दूध ले लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दूध को भी जो है अंडे के साथ में हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इधर दूध वगैरह को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इस तरह से हमें अपने पफ को उठाना है और इसमें डालना है। एक हाथ से इसको हर तरफ से कर लीजिएगा ताकि कोट हो जाए अच्छे से। और फिर इसको इस तरह से हमें यहाँ पे हमने ब्रेड क्रम्स लिया है, इसको ब्रेड क्रम्स में अच्छे से दबा दबा के कोट कर लेना है ताकि कहीं से अगर आपका जो है पफ खुला वगैरह भी रहेगा तो इससे आप अच्छे से दबा के इसको कोट कर लेंगे तो इसे फ्राई करने के बाद जो है हमारी ये खुलेंगे नहीं। इस तरह से हमें इसको तैयार कर लेना है। आप देख सकते हैं कितने मज़े की देखने में लग रहे हैं, खाने में भी उतने ही टेस्टी होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही होगी तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह से हमें सभी पफ अपने जो है तैयार कर लेने हैं। इस तरह से आप इसको पहले इसमें डिप कर लीजिए और फिर डिप करने के बाद एक हाथ से आप जो है इसको डिप कर लीजिए और एक हाथ से आप ब्रेड क्रम्स लगा लीजिएगा। दोनों हाथों को यूज़ नहीं करिएगा, नहीं फिर ब्रेड क्रम्स भीग जाते हैं तो फिर ये अच्छे से कोट नहीं हो पाते हैं। इस तरह से आप हल्का हल्का से हाथों से दबाते हुए जो है इसको इस तरह से कर लीजिए। देखिए कितने अच्छे से ये बन के तैयार हो रहे हैं। इसी तरह से हमें सभी को तैयार कर लेने हैं। इधर इसी तरह से हमने सभी पफ बना के अपने तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं देखने में कितने मज़े के लग रहे हैं। इसी तरह से आप सब बना के तैयार कर लीजिए और अब इसको हम चलते हैं फ्राई कर लेते हैं। और आप इसको इसी तरह से स्टोर भी कर सकते हैं। आप इसको 2 से 3 वीक के लिए आराम से इसको स्टोर कर सकते हैं। आप इसको डीप फ्रीज़र में या फिर फ्रीज़र में आप इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में आप स्टोर कर लीजिए। अभी हम आपको इसको स्टोर करने का भी तरीका बता देते हैं। आप देख सकते हैं 1 घंटे के लिए हमने अपने पफ को जो है फ्रीज़र में रख दिया था। ये बहुत अच्छे से सेट हो चुके हैं। अब आप चाहें तो इसको जो है स्टोर भी कर सकते हैं। आप 1 मंथ के लिए आराम से इसको स्टोर कर सकते हैं। या तो आप कोई इस तरह से जिप लॉक बैग ले लीजिए या फिर आप कोई इस तरह से एयर टाइट कंटेनर ले लीजिए। आप किसी में भी इसको रख के स्टोर कर सकते हैं। इस तरह से अब ये थोड़े टाइट हो चुके हैं, इसमें हल्की हल्की सी बर्फ़ जैसी जम गई है तो अब ये आपस में चिपकेंगे नहीं। आप इसको इसमें डाल दीजिए, डाल के इसको जो है बंद कर दीजिए। अब इसको अच्छे से जब आपको फ्राई करना हो तो आप इसको निकालिए और इसको जो है फ्राई कर लीजिए। हम इसको आपको फ्राई करके भी दिखाएंगे कि कैसे आप इसको आसानी से फ्राई कर सकते हैं। इस तरह से जो है हम इसको रख देंगे। देख सकते हैं इस तरह से आप इसको रख दीजिए, ये आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे।
ज़रा आप देख सकते हैं एक साइड पर हमने तेल गर्म होने लगे, तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा हमें हाई स्पीड पे तेल को गर्म नहीं करना है। तेल गर्म करने के बाद फ्लेम को आप लो कर दीजिएगा। और ये देख सकते हैं जो हमने स्टोर किया था फ्रीज में रखी हुई है, इसको हमें इसी में डाल देना है। इसी तरह से आप एक एक करके डाल दीजिए, ये अच्छे से जो है हमारी पफ जो है वो फ्राई हो जाएगी। इसी तरह से आप इसको स्टोर कर लीजिए। स्टोर करने के बाद आप इसको निकालिए और निकाल के आप तुरंत ही तुरंत इसको फ्राई कर सकते हैं। अब देख सकते हैं बहुत ही जल्दी से ये फ्राई होते हैं। इसमें हमारा कीमा वगैरह सब जो है पका ही हुआ है, कोई सामान कच्चा है नहीं, हमें सिर्फ इसको ऊपर से ही पकाना है। इसलिए बहुत ज़्यादा फ्लेम को मीडियम नहीं करिएगा, मीडियम टू हाई रखिएगा, मीडियम टू लो नहीं करिएगा। इस तरह से अलटते पलटते हुए हम इसको हर तरफ से अच्छा सा कलर आने तक के इसको हम फ्राई कर लेंगे। बहुत ही मज़े के ये पफ तैयार होते हैं और खाने में ही बहुत ही टेस्टी होते हैं। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देख सकते हैं कितने प्यारे लग रहे हैं, देखने में जितने अच्छे लग रहे हैं खाने में भी उतने ही टेस्टी होते हैं। फिर आप देख सकते हैं अलट पलट करते हुए हमने इसको दोनों साइड से बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। बहुत ही प्यारा इसका कलर आ गया है। अब इसको हम इसी तरह से निकाल लेंगे। आप इसको टमाटो सॉस के साथ या फिर हरी चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व कीजिए, बहुत ही मज़े के लगते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। आप देख सकते हैं। चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं।
इधर हमारे कीमा पफ एकदम सर्व करने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं देखने में जितने अच्छे, खाने में भी उतने ही मज़े के होते हैं। एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मेरी वीडियो पसंद आए इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। देख सकते हैं बहुत ही क्रंची ये बन के तैयार होते हैं, खाने में बहुत ही मज़े के लगते हैं। एज अ स्टार्टर आप इसको बनाइए, इसको अफ्तारी में बनाइए, अफ्तार पार्टी में बनाइए, बहुत ही मज़े के लगते हैं।